नमस्कार, आप देख रहे हैं घमासान.com मैं हुआ आके साथ दिक्षा भारुप्रिया इस थाने की कुरसी अभिशा आप क्यों मानी जाती है? यहां आने से थानेदार क्यों डरते हैं? आज हुआ आपको एक ऐसे थाने की कुरसी के बारे में बताने जा रहे हैं जिस थाने की कुरसी पर बैठने से डरते हैं थानेदार और उसकी जो वज़ा है वो भी चौकाने वाली है तो जानते हैं यह वज़ा कि आखिरकार कोई भी इस थाने में थानेदार क्यों नहीं बना जाता? नरसेपुर का गाडर वारा थाना एक ऐसा थाना है जहां कोई भी थानिदार के रूप में पदस्थ होना ही नहीं चाहता यहां आते ही थानिदार को अपनी वर्दी पर दाग लगने का डर सतानी लगता है यहाँ पदस्त लगबग हर थानिदार को किसी न किसी वज़ा से सस्पेंड करके या किसी अन्य गलती की वज़ा से लाइन अटेच कर दिया जाता है पिछले कुछ सालों की आकड़े भी यही हकीकत को दोहराते हुए नजर आ रहे हैं मसलन आडी मिश्रा, पियेज ग्रेवाल, शेलिश मिश्रा, उमेश तिवारी, मुकेश खंपरिया, अरविंद दूबे, संजे दूबे, अरविंद चौबे और अब हाल ही में रामफल गूंड को गाडरवारा टी आई के पद से हटाया गया है याकडे लगतार हटाय गए थाना प्रभारियों के हैं जिले के ASP बताते हैं कि एक दर्जल से अधिक थाना प्रभारियों को लगतार हटाया गया है हलाकि इसके पीछे वज़ा इन प्रभारियों की कर्तव्य निष्ठा में चूक होना बताया जा रहा है ASP भले ही कुछ भी कहें लेकिन फिलहाल तो ये भै नरसिहपुर में पदस्त हर नगर निरिक्षक को सताता है कि कहीं उन्हें हिस्से में ये काटो भरी कुर्सी ना मिल जाए कास्त हुआ दाए एन्हेज ना मिल जाए कि यह थीले टावाल तरह जाए आए जया वाड़ेहां है सबसे बड़ा सबड़ीजन है सम्वेदेशलिस्थान है यह कोईसिदेंस है जैसा कि आपने मताई कि 12 लोग वहाँ से लाइन अटेच हो कर अटे लाइन भी एक पोस्टिंग है और पुलिस की नौकरी जो है बड़ी अपने आप में महत्पूर्ण है क्योंकि उसमें हर तरीके से चाहिए होई है यह एक बड़ा संयोग मैं मालता हूँ कि वहाँ से जो भी हटे हैं वो लाइन आये है कही ने कहीं लोने कोई ने कोई गलती करी होगी या कही ने कहीं कोई कभी रह गई होगी जिस से काट इनको लाइन आना पड़ा अन्यता आज़ा बिल्कुल नहीं है कि कि किसी को लाइन इटाइच करना चाहते है या वहाँ से लाइन की वापसी करना चाहते है या बाप तरख संयोग ज़्या इसा तो नहीं लोग बाद जाना चाहते है सब्सक्राइब आट चैनल and press the bell icon for more updates